हाय गाइस, आप सभी को पता होगा कि MongoDB में तीन प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करता है। पहला है एटलस, दूसरा है इंटरप्राइज एडवांस और तीसरा है कम्युनिटी एडिशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा लिखा भी है कि एटलस में डेवलपर डेटा प्लेटफॉर्म, इंटरप्राइज में लिखा एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर एंड सपोर्ट और community edition free software used by millions ये लिखा। बट इस थोड़ा सा और डेप्थ में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे इन तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है, जिससे आपका क्लियर हो सकेगा कि आपको कौन सा चीज़ आपको यूज़ करना चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट इनका यूज़ करना चाहिए आपको, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं MongoDB उस केस में। पहले बात करते हैं MongoDB Community Server की। तो ये सूटेबल सूटेबल है for developers who prefer self-hosting and want full control over their database infrastructure without additional enterprise feature और support. ये वैसे डेवलपर्स के लिए है, फिर वैसे बिजनेसेस के लिए है जो कि सेल्फ होस्टिंग करते हैं, यानी कि अपने सर्वर पे होस्ट करना चाहते हैं और पूरा कंट्रोल चाहते हैं अपने MongoDB पर, उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है MongoDB Community Server, ठीक है। लेकिन इसमें आपको एडिशनल इंटरप्राइज के फीचर्स और सपोर्ट नहीं मिलते हैं। दूसरा इसमें ऑप्शन हमें मिलता है, दूसरा प्रोडक्ट हमें मिलता है MongoDB Atlas, जो कि है एक cloud based fully managed service for developers who prefer convenience, scalability and ease of management. तो ये क्लाउड बेस्ड है, मतलब आप अपने सिस्टम पे इसको होस्ट नहीं करते, ये क्लाउड पर रहता है MongoDB Atlas, और वहाँ पर आपका डेटा जो भी रहता है वो सारा स्टोर रहता है। इससे आपको ये फ़ायदा हो सकता है कि आपका चूँकि क्लाउड में है तो वो आप कहीं से भी किसी भी कहीं से भी मतलब दस बारह लोग हैं तो उसको वो लोग एक्सेस कर सकते हैं। जबकि अगर आप सेल्फ होस्टिंग करते हैं तो जिस सर्वर पे आपने इसको इंस्टॉल किया होगा MongoDB Community Server को, सिर्फ उसी पे काम करेगा। मैं आपको पहले वाले की बात बता रहा हूँ। जबकि MongoDB से इसको कंपेयर करते तो MongoDB Atlas जो होता है वो क्लाउड पे होता है, तो उसको आप कहीं से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी तीसरी तीसरा जो प्रोडक्ट है इसमें वह है MongoDB Enterprise Server। ये सूटेबल है ऑर्गेनाइजेशन के लिए जिसकी रिक्वायरमेंट है advance security features, dedicated support और इंटरप्राइज लेवल रेगुलेशन जिनका रिक्वायरमेंट होती है, उनके लिए MongoDB enterprise server best option होता है। थोड़ा सा देखते हैं कि, कि तीनों में कौन कौन सा फीचर हमें मिल जाता है, एक बस ऐसे पॉइंट वाइज ले लेंगे। जैसे MongoDB Community Server की बात करें तो इसमें ओप, ये ओपन सोर्स है, कम्युनिटी सपोर्ट इसमें आपको मिलेगा और फ्लेक्सिबिलिटी इसमें मिल जाती है। MongoDB Atlas की बात करें तो ये फुल्ली मैनेज्ड है, क्लाउड बेस्ड है, ऑटोमेटेड स्केलिंग है, एडिशनल फीचर्स हैं, पे एज you go, जैसे जैसे आप यूज़ करेंगे वैसे वैसे आपको इसमें पैसे देने पड़ते हैं। उसी तरीके से MongoDB Enterprise Server है जिसमें एडवांस्ड फीचर आपको मिलते हैं, एंटरप्राइज सपोर्ट मिलेगा और कमर्शियल लाइसेंस भी आप इसमें से ले सकते हैं, मतलब खरीद सकते हैं, पैसे देने पड़ते हैं। तो इन तीनों को अगर कंपेयर करें तो MongoDB Community Server आपको फ्री मिलता है, ओपन सोर्स है, वहाँ पर आपको कम्युनिटी की सपोर्ट मिलेगी और ये फ्लेक्सिबल है। अगर MongoDB Atlas की बात करें तो यहाँ भी फ्री मिलता है, लेकिन कुछ लिमिटेशन है उसके फ्री की, जब अभी अभी मैं आपको दिखा दूंगा WebSite पर ले जाकर। लेकिन ये फुल्ली मैनेज है, यानी कि जो इन जो सेल कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट बेच रहे हैं, वो लोग मैनेज करके आपको इसको देते हैं और ये क्लाउड पे रहता है। ऑटोमेट ऑटोमेटेड स्केलिंग है, यानी कि जैसे जैसे आपको स्केल करने का ज़रूरत पड़ेगी वैसे वैसे ये ऑटोमेटिकली स्केल होगा। इसमें आपको MongoDB Community Server के अलावा भी बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं जो कि एडिशनल फीचर के तौर पर यहाँ पर लिखा गया है। और इसमें आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, जैसे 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 आपकी जरूरत बढ़ेगी वैसे वैसे आप इसमें पैसा पे कर सकते हैं। उसी तरीके से तीसरे की बात करें MongoDB Enterprise Server की, तो इसमें MongoDB Community Server और MongoDB Atlas के में जो फीचर्स हैं उससे ज़्यादा फीचर्स आपको मिलते हैं और इसमें आपको इंटरप्राइज सपोर्ट भी मिलेगा, यानी कि खास आपके लिए सपोर्ट खड़ा रहेगा। कमर्शियल लाइसेंस आप इसमें आपको लेना पड़ता है, उसके लिए आपको हो सकता है कि इसका कॉस्टिंग तो अलग तरीके से होता है, कितना नोड्स आप लेना चाहते हैं, कितना साइज़ आपको रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से इसका इसका कॉस्टिंग बैठता है। तो उसके हिसाब से आपको कमर्शियल लाइसेंस भी लेना पड़ सकता है, जिसका चार्ज आपको उस कंपनी से कॉन्टैक्ट करने के बाद पता चलेगी। उस कंपनी आपको आपसे आपकी जो MongoDB की जो WebSite है वहाँ पर जब सपोर्ट में कॉन्टैक्ट करेंगे तो वह लोग आपसे आपकी कंपनी का कुछ डिटेल मांगेंगे कि कौन सी आपकी कंपनी कंपनी का क्या नाम है, कितना आपको ज़रूरत है, किस चीज़ के लिए ज़रूरत है, थोड़ा सा डिटेल वो लोग लेते हैं। उसके बाद आपको एक कस्टम लाइसेंस क्रिएट करके देंगे जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके लिए आपको पैसे पे करना पड़ेंगे और वो पैसे बनते हैं जितनी आपकी रिक्वायरमेंट होती है उसी के अकॉर्डिंग पर। यहाँ पर जो एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है वह है कि जब Community Server जब यूज़ करते हैं तो लोग लाइसेंस को पढ़ते नहीं है। तो इस लिंक पे जाइएगा mongodb dot com licensing slash server, मैं आपको एक बार पूरा पढ़ के वैसे तो आपको दिख रहा होगा, तो आप इसी पे जाइएगा, एफ ए क्यू है। यहाँ पर जाने के बाद आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि अगर आप Community Server यूज़ करते हैं तो आपको किन किन प्रोडक्ट पे यूज़ करना चाहिए और किन किन प्रोडक्ट पे आपको यूज़ नहीं करना चाहिए। और साथ में इसमें वैसे कोई लिमिटेशन वगैरह तो नहीं है इंटरप्राइज इसको कंपेयर करें तो कि साइज़ वगैरह का कोई लिमिटेशन नहीं है, आप जितना चाहें उतना यूज़ कर सकते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना पड़ता है जो इस एफ ए क्यू में जाकर आप पढ़ सकते हैं बड़ी ही आसानी से। थोड़ा सा मैं आपको WebSite पे दिखा देता हूँ इनका जो प्राइसिंग वगैरह वह एक बार दिखा देता हूँ। देखिए इनका ऑफिशियल साइट पे जाइएगा, यहाँ पर प्राइसिंग लिखा हुआ है, यहाँ पर आएंगे आप तो यहाँ पर आपको दो प्राइसिंग में दो जो दो चीज़ें दिखेंगी। एक तो दिखेगा MongoDB Atlas और दूसरा दिखेगा एंटरप्राइज एडवांस। Community Server नहीं है because वो फ्री है, ओपन सोर्स है, तो उसका तो आप यूज़ कर सकते हैं फ्री में। तो एटलस का अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको तीन प्लान मिलते हैं, अभी तो तीन ही दिख रहा है। शेयर्ड जिसपे कि आपको जीरो डॉलर पर मंथ दिखाई दे रहा होगा और ये free forever for free clusters लिखा हुआ है। लेकिन ये सिर्फ लर्निंग पर्पस के लिए, फिर आप अगर एक्सप्लोर करना चाहते हैं MongoDB को उसके लिए ये यूज़ करने का इन्होंने कहा हुआ है। इसमें आपको मिलता है पाँच सौ बारह एम बी का, का पाँच सौ बारह M B to five G B storage मिल जाता है। शेयर्ड रैम है, रैम है इसमें। Upgrade to dedicated cluster for full functionality, no credit card required to start. बाकी आप व्यू प्राइसिंग में फिर ऑल फीचर्स में जाकर इसके बारे में और फीचर्स और चीज़ें आप देख सकते हैं। इस तरीके से डेडिकेटेड है जिसमें आपको फिफ्टी फाइव फिर माफ़ कीजिएगा fifty seven dollar per month देना पड़ेगा, लेकिन इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसे मिलती हैं। और ये एक अप्रॉक्स दिया हुआ है, बाकी आपको देखिए एस्टिमेट एस्टिमेटेड बेस्ड ऑन इतना पर आवर अगर आपका खर्च होगा तो आपका इतना बैठेगा। हो सकता है कि आपका कम हो या फिर हो सकता है कि ज़्यादा हो, तो इस केस में ये कम या ज़्यादा हो सकता है, ये भी ध्यान में रखेंगे। और ये है प्रोडक्शन एप्लीकेशन विथ जो मतलब प्रोडक्शन एप्लीकेशन के लिए लिखा हुआ है। उसी तरीके से सर्वरलेस है जिसमें आप देख सकते हैं कि ये इतना मिलियन देगा आपको इतने डॉलर पे पर रीड, और ये सर्वरलेस एप्लीकेशन के लिए है। और यहाँ पर डिटेल में लिखा हुआ है, इसमें आपको एक टीबी तक स्टोरेज मिल जाता है, इसमें आपको दस जी बी से चार टीबी तक का स्टोरेज मिल जाता है, और रैम वगैरह का भी दिखा हुआ है। अब इसमें अगर और मतलब ऑल फीचर्स देखना चाहते हैं यहाँ पर क्लिक करके सारे फीचर्स को कंपेयर करके भी ये दिखा रहा है कि तीनों में क्या डिफरेंस है वगैरह वगैरह आप देख सकते हैं। अगर इंटरप्राइज एडवांस की बात करें यहाँ पर तो इसमें आपको कहीं भी कॉस्टिंग नहीं दिखता कि कितना पैसा लगेगा। तो यहाँ पर पैसा आपको ऐसे दिखाई नहीं देता, ये डिपेंड करता है कि आप एज ए कंपनी, वैसे तो ये कंपनी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है उनके लिए होता है, मगर आप चाहें तो खुद के लिए भी ले सकते हैं अगर आप बहुत बड़ा बिजनेस है आपका उस केस में। So the best way to run MongoDB, यहाँ पर देखिएगा ये प्राइवेट क्लाउड पे आपका और in in your private cloud, अगर आपका प्राइवेट क्लाउड वगैरह या फिर आपका अपना बस बड़ा सा कुछ सेटअप है तो उसके लिए ये बेटर होता है। इसमें लिखा हुआ है बहुत सारी चीज़ें आपको क्या क्या मिलेगी, वो फीचर्स हाईलाइट यहाँ पर दिया हुआ है कि कमर्शियल मिलेगा, ऑन डिमांड ट्रेनिंग आपको दे देंगे ये लोग, और ये सारी चीज़ें दिख जाती है। कॉन्टैक्ट सेल में क्लिक करके इनको आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फिर आपको कंपनी की डिटेल, मतलब आपकी जो कंपनी है उसकी डिटेल्स आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। फिर आप जब एक बार कंपनी को अपनी डिटेल, मतलब MongoDB को अपनी कंपनी का डिटेल प्रोवाइड करते हैं, अपनी रिक्वायरमेंट्स प्रोवाइड करते हैं कि कितना आपको नोड चाहिए, नंबर ऑफ नोड्स आपको कितनी चाहिए, आपको कितना साइज़ वगैरह चाहिए, फिर वह आपको एक कस्टम लाइसेंस प्रोवाइड कर देंगे इंटरप्राइज एडवांस फीचर के साथ। इसमें जो भी फीचर्स यहाँ पर लिखा हुआ उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। जो भी फीचर्स मैंने आपको अभी बताया था वो सारा फीचर्स आप ले लीजिएगा, मतलब ले सकते हैं आप, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं कहता हूँ कि आप कम्युनिटी सर्वर अगर बहुत बड़ी कंपनी नहीं है तो आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, एफ ए क्यू आप ज़रूर से देखिएगा, वरना आप कुछ, आप, मैं कुछ चीज़ें एफ ए क्यू में आपको दिखा देता हूँ जिससे कि आप हैंग ना हो जाए, आपका दिमाग हैंग ना हो जाए। देखिए मैंने जो लिंक आपको बताया था वह लिंक मैंने यहाँ पर ओपन किया और यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट में आपको दिखाई देता है कि why are we changing the licence for MongoDB। देखिए इनका कोई लाइसेंस भी पहले कुछ और था, अभी इन्होंने एस एस पी एल इस में लाइसेंस को ट्रांसफ़र कर दिया हुआ है। तो आपको पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर कुछ जो, जो आपके काम के लायक है वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि एक ये कि what are the implication of this new licence on application built using MongoDB and made available as a service. तो सैस प्रोडक्ट पर जो हम लोग सैस बनाते हैं मोस्टली उस पर इसका क्या असर पड़ेगा वो यहाँ पर लिखा गया कि copy left condition of section thirteen of S S P L applies only when you are off when you are offering the functionality. मैं एक बार थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, मुझे दिखाई नहीं दे रहा। फंक्शनैलिटी ऑफ MongoDB और मॉडिफाइड वर्जन ऑफ MongoDB। तो आप जब modified version of MongoDB third party को एज अ सर्विस प्रोवाइड करते हैं उस केस में ये लो, ये लोग कहते हैं कि आप ऐसा नहीं कर सकते, otherwise there is no copy left condition for SaaS application that use MongoDB as a database. तो एज अ डेटाबेस ये लोग मोस्टली यूज़ करते हैं अपने एप्लीकेशन पे, तो उस पर कोई इशू नहीं होने वाला, उसको आप आराम से कर सकते हैं। लेकिन अब अगर MongoDB को मॉडिफाई करके किसी थर्ड पार्टी सर्विस पे इसका होता नहीं कि लोग सेल करने लगते हैं इसी इसी को, इसी का कोड निकाल के ओपन सोर्स है तो तो वैसा नहीं करना है, उस पर आपको ये लोग क्लेम मार सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है what are the implication of this new licence on your customer and partners, इसको पढ़ लीजिएगा एक बार। लाइसेंस में यहाँ पर यह लिखा हुआ है how can community member contribute to MongoDB, नहीं ये देखने की आवश्यकता नहीं है। What will happen if someone is community in is currently building something on, इसको पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। बाकी आप यहाँ पर मैं कहूँगा कि सारे F A Q, F A Q को पढ़ लीजिए, जिससे कि आपको बेहतर नॉलेज हो जाए। और जो हमारा कम्युनिटी सर्वर है वह इसी लाइसेंस पर चलता है, तो लाइसेंस आपको एक बार जरूर से पढ़ लेना चाहिए। अगर आपको कोई भी डाउट है इस लाइसेंस से रिलेटेड तो आप इसके सेल्स पे कॉन्टेक्ट कीजिएगा, जहाँ से मैंने आपको प्राइसिंग वगैरह पे जहाँ पे मैंने आपको बताया था उस पर, या फिर इसका जो फॉर्म है MongoDB का ऑफिशियल फॉर्म है उस पर आप साइन इन करके उसको पूछ सकते हैं। वो लोग बहुत अच्छे तरीके से जवाब देते हैं कि क्या आप कर सकते हैं कम्युनिटी सर्वर का यूज़ करके और क्या आप नहीं कर सकते हैं। तो मन में रख के कोई भी सवाल चीज़ों को यूज़ नहीं करना है, लाइसेंस को पढ़िए कि कितना आप यूज़ यूज़ कर सकते, खास करके तब जब आप किसी क्लाइंट के लिए प्रोजेक्ट बना रहे होते हैं या फिर किसी कंपनी में आप जॉब कर रहे होते हैं तब, या फिर आपकी कोई कंपनी है जहाँ पर आप MongoDB का यूज़ करते हैं, तो उस केस में आपको इसका लाइसेंस, इसके लाइसेंस को ज़रूर पढ़ना चाहिए। और अगर आपको अंदर कोई डाउट है कि इसका मैं यूज़ कर सकता हूँ या नहीं कोई यूज़ कर सकता, या फिर आपको साइज़ से रिलेटेड या फिर आपके प्रोजेक्ट को ये सेटिस्फाई कर सकता है या नहीं रिक्वायरमेंट, उससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है तो आप इसमें आकर फॉर्म में साइन इन वगैरह करके या फिर फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में जो MongoDB से रिलेटेड है वहाँ पर पूछ सकते हैं। इनके ऑफिशियल्स या फिर इनका जो स्टाफ होगा या फिर जो नॉलेजेबल पर्सन होंगे वह आपको गाइड करेंगे बेहतर तरीके से। तो दोस्तों इसमें इतना ही रखते हैं। MongoDB के बारे में ये सारी जानकारी थी, मतलब MongoDB के प्रोडक्ट्स के बारे में ये सारी जानकारी थी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको Community Server, MongoDB Atlas और MongoDB Enterprise Advance तीनों के बारे में अच्छे से पता चल गया होगा। अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर मैं सजेस्ट करूँगा कि इनके, इनके फॉर्म में आकर आप पूछिए तो ज़्यादा बेटर होगा, बिकॉज मेरे से ज़्यादा जानकारी यहाँ पर है, इनके पास है, और ये अपने प्रोडक्ट के बारे में आपको बेहतर जानकारी दे पाएंगे मेरे कंपैरिजन में। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना है, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।